नमस्कार, वनइंडिया हिंदी देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं दिव्यांशु। अमेठी रायबरेली सीट को लेकर जो लंबी उठापटक चल रही थी और जिसे तय माना जा रहा था कि राहुल गांधी अमेठी से ही लड़ेंगे और प्रियंका को जो मैदान में उतार सकती है Congress, लेकिन वो देर रात जाके खत्म होती है और ये सस्पेंस ऐसे समय में खत्म होता है जब ये न्यूज आती है कि रायबरेली से जाकर राहुल गांधी अब चुनावी मैदान में होंगे, लेकिन अमेठी सीट कहीं ना कहीं फंसती हुई नजर आ रही है या फिर Congress ने कोई नई शतरंज की चाल चली है, जैसा कि जयराम रमेश ने अब से कुछ टाइम पहले ही बताया था। उस पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ कुछ खास मेहमान हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, और हम ये जानेंगे कि आखिर क्या कोई नई चाल है या फिर कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए बढ़त साबित होगी। हमारे साथ योगेश सर हैं। योगेश सर, क्या लगता है कि अमेठी से राहुल का जाना रायबरेली के लिए कितना बड़ा Congress का ये चाल कह सकते हैं इसे, या फिर ये बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं फायदा पहुंचाने वाली उम्मीद हो सकती है उसके लिए?
और देखिए दिव्यांशु, जिस तरह से Congress ने आज सुबह सुबह अनाउंस किया कि रायबरेली और अमेठी से कौन उनके उम्मीदवार होंगे, कयास बहुत दिनों से लगाए जा रहे थे, बहुत सी अफवाहें थी कि अमेठी, सभी लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि राहुल गांधी अमेठी से ही चुनाव लड़ेंगे, वो Smriti Irani को टक्कर देंगे। लेकिन यहाँ टैक्टिकल मूव एक तरह से कहा जाए कि वो Congress की तरफ से लिया गया है। उन्हें वो इलाका नहीं छोड़ना था Congress को। जाहिर तौर पर एक जो दबाव कहते हैं कि वहाँ पे 25 साल से या उससे पहले से एक गढ़ रहा है अमेठी रायबरेली दोनों सीटें, और जब सोनिया गांधी ने ये फैसला लिया कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगी और राज्यसभा जाएंगी, तभी से ये सवाल उठ रहा था कि अमेठी रायबरेली कौन लड़ेगा। अमेठी से राहुल गांधी थे पिछली बार, लेकिन Smriti Irani ने जिस तरह से उनको पटकनी दी, उसके बाद वायनाड वो चले गए। इस बार उनके ऊपर दबाव था कि वायनाड भी वो लूज़ करेंगे, जिस तरह की बात की जा रही है। तो क्या अब यूपी की तरफ जो सबसे बड़ा सूबा है देश का, उसका रुख क्या गांधी परिवार करेगा या उसे छोड़ देगा? तो एक दबाव भी था, लेकिन एक रणनीति के तहत भी वो चीज़ Congress की तरफ से की गई कि नहीं, वो छोड़ेगा नहीं यूपी के उस सबसे बड़े सूबे को और उस उस गढ़ को जहां पर उसका जनाधार है। वो बेशक पिछली बार जो भी परिस्थितियां रहीं, Smriti Irani ने वहां पर राहुल गांधी को पटकनी दे दी, लेकिन जो ये टैक्टिकल मूव है, ये मुझे ये भी लगता है कि अगर राहुल गांधी को अमेठी से दोबारा से Congress उतारती तो वो एक तरह से राहुल गांधी को बाउंड कर देती और बीजेपी की चाल में Congress फंस जाती। क्योंकि अगर Smriti Irani को वहां हराना है तो राहुल गांधी को चौबीस घंटे उस इलाके में मेहनत करनी पड़ती, वहीं पे उन्हें रुकना पड़ता और शायद प्रियंका गांधी को भी उसी सीट पे फोकस करना पड़ता। तो जो बाकी सीटें हैं, बाकी जगह का चुनाव प्रचार है, उसका इम्पैक्ट जो है वो दिखता वहां पर। इसीलिए ये टैक्टिकल मूव है कि रायबरेली थोड़ी सी आसान सीट Congress को लग रही है कि शायद वहां पर वो सीट राहुल गांधी निकाल लेंगे, उतने राहुल गांधी की प्रेजेंस की या उतने प्रचार की ज़रूरत वहां पर उनके नहीं होगी। जबकि अगर वो अमेठी जाते तो उन्हें चौबीसों घंटे वहाँ पर रहना पड़ता। तो ये टैक्टिकल मूव जाहिर तौर पर Congress की तरफ से और एक तरह से वो जाल में फंसने से बच गई बीजेपी के, जो मैं मानता हूँ।
ठीक है, जाल में फंसने से बच गई है या फिर जाल में फंसी है। केशव सर है हमारे साथ। सर, जिस हिसाब से Smriti Irani लगातार चैलेंज करती हुई नजर आ रही थी कि अमेठी से राहुल गांधी को आना चाहिए, और राहुल गांधी अंत में ऐसा मूवमेंट होता है कि रायबरेली के लिए निकल जाते हैं। दूसरी तरफ पहले से बीजेपी ने दिनेश प्रताप सिंह राज्य मंत्री हैं, उनको पहले से ही उतार चुकी है मैदान में और पहले सोनिया गांधी के करीबी माने जाते थे, लेकिन अब क्या जो करीबी है वही कुछ खेल कर जाएगा या राहुल गांधी के लिए सीट आसान होगी?
रायबरेली सीट का जो गणित रहा है, गांधी परिवार का वर्चस्व रहा है वहाँ पर, सिर्फ एक चुनाव को छोड़ करके जहाँ पर इंदिरा गांधी वहाँ से हारी थी, अभी तक वह परंपरा कायम है।
हम्म
राहुल गांधी का रायबरेली से लड़ना जितना बड़ा आश्चर्य है मेरे लिए, उतना बड़ा आश्चर्य उनके अमेठी से नहीं लड़ना भी है।
हम्म
जैसा योगेश जी कह रहे थे, मैं पहले अमेठी पर आता हूँ फिर रायबरेली पे भी आऊँगा। ये टैक्टिकल मूव होगा ज़रूर, लेकिन मैं रात तक आश्वस्त था, मैं खुद रात तक आश्वस्त था कि राहुल गांधी जैसा उनका फाइटिंग इंस्टिंक्ट रहा है वो अमेठी से लड़ेंगे।
हम्म हम्म
और स्थितियों की जहाँ तक बात है तो 2019 वाली स्थिति अभी नहीं है।
हम्म
हालांकि Smriti Irani बहुत सक्रिय रही है अमेठी में, लेकिन 2019 में Smriti Irani को कोई नहीं जानता था, तो उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी भी नहीं थी।
बिल्कुल, हम्म
अभी Smriti Irani को लेकर के अमेठी में कुछ विवाद भी रहे हैं, तो मुझे लगता था कि इस बार यदि राहुल गांधी अमेठी से लड़ेंगे तो उनका पलड़ा भारी हो सकता है, लेकिन यह टेक्टिकल मूव भी है।
हम्म
अभी सुबह जब इस इस बात की घोषणा हुई तो फिर हम उसको समझने का प्रयास कर रहे हैं, तो जिस तरह से मैं सरप्राइज हुआ, इस तरह से बीजेपी भी सरप्राइज होगी।
हम्म बिल्कुल,
वो उन्होंने अपने सारे हथियार तैयार रखे थे राहुल गांधी के तरफ, सारे एम्यूनेशन उनके तैयार थे, अब वो धरे के धरे रह जाएंगे। दूसरी बहुत बड़ी बात जो है, मैं इसको Congress के काउंटर अटैक की तरह देखता हूं।
हम्म
आप यह समझिए कि यदि एक प्रतिशत यह संभावना होती कि Smriti Irani से फिर से राहुल गांधी हार जाते तो Congress की बची खुची जो साख है वह भी खत्म हो जाती।
खत्म है।
लेकिन अब स्थितियां यदि बदली और के एल शर्मा Smriti Irani को हराने में अगर कामयाब रहे तो बीजेपी के लिए यह बहुत बड़ा ह्यूमिलिएशन होगा।
हम्म
तो यह Congress एक तरह से काउंटर अटैक कर रहे हैं बीजेपी को। जो योगेश जी कह रहे थे सही है, वो Congress बीजेपी के जाल में ना फंसकर बीजेपी को अब अपने जाल में फंसा चुकी है।
ठीक है।
रही बात रायबरेली से, तो मुझे लगता है कि रायबरेली से चुनाव लड़कर राहुल गांधी ने एक अनपेक्षित रिस्क तो जरूर लिया है। राहुल गांधी की यह मंशा होगी कि यहाँ पर गांधी परिवार का प्रतिनिधित्व भी रहे, Congress का स्ट्रांग उम्मीदवार भी रहे, और जो स्थितियां बन रही है, अदिति सिंह की चर्चा थी रायबरेली से, अदिति सिंह के पिता और अभी जिनको टिकट मिला है उनमें प्रतिद्वंदिता भी रही है, दोनों कांग्रेस के कार्यकर्ता एक समय में हुआ करते थे, तो हो सकता है इन सभी परिस्थितियों में और कांग्रेस का वोट बैंक रायबरेली अमेठी में है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है। तो राहुल गांधी रायबरेली की सीट निकाल कर ले जाए, इसमें कोई बहुत बड़ा आश्चर्य नहीं होना चाहिए।
अगर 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 जीत जाते हैं तो वायनाड या फिर रायबरेली, दोनों में से कौन सा लगता है कि, क्योंकि एक तो चुनना पड़ेगा उन्हें।
अगर राहुल जीत जाते हैं तो मुझे लगता है कि रायबरेली की सीट छोड़ेंगे, वायनाड की सीट कंटिन्यू करेंगे वो, और रायबरेली से उसके बाद प्रियंका गांधी या गांधी परिवार से ही कोई और उम्मीदवार हो सकता है।
ठीक है, क्योंकि जयराम रमेश ने भी यही बात बोली है कि हमारे पास शतरंज की चालें बहुत सारी होती हैं, तो उसमें से कुछ हो सकता है उनका। प्रियंका के लिए उन्होंने कहा है कि उपचुनाव होते हैं और उपचुनाव करके उनको संसद भेजा जा सकता है। हमारे साथ यशवंत सर हैं। यशवंत सर, जिस हिसाब से अभी तक माहौल लग रहा था, लेकिन अचानक से मूव करना, कहीं ऐसा तो नहीं कि कार्यकर्ताओं का मन मनोबल जो है, कांग्रेस कार्यकर्ताओं का मन मनोबल जो इंडिया अलायंस बनने के बाद बढ़ा था वो कम होगा?
नहीं, ऐसा नहीं लगता। जहाँ तो मुझे लगता है कि कांग्रेस ने जो रास्ता अपनाया है वो एक थोड़ा आसान सा मूव लिया हुआ है। इसमें ये दोनों ही सीटें जो है, चाहे अमेठी कहें या रायबरेली, दोनों कांग्रेस की अपना गढ़ है, अपनी सीटें नहीं, परंपरागत सीट रही है। अब इन्होंने जो इन्होंने राहुल को जो रायबरेली दे दिया, तो इससे पहले सोनिया के पास था, सोनिया गांधी के पास में अब इन्होंने अपना लिया।
हम्म।
ये मुझे लगता है कि इनके लिए आसान रास्ता हो गया और बीजेपी देखती रह गई। और बीजेपी अब जो बयानबाजी कर रही है, आ, कुल मिला के जो इन्होंने जो है अपने दोनों ही सीटों को, और अमेठी की जहाँ तक बात है वो भी उनके करीबी हैं के एल शर्मा, जिनको इन्होंने उठाया, तो वो भी उनको अपनी सीट जो है मैं बचाने के लिए उनको अपना एक विश्वस्त आदमी उन्होंने मैदान पर उतारा है।
हाँ।
तो मुझे लगता है कि ये जो मूव है ये कांग्रेस ने एक जो पत्ते जो छुपा के रखे थे ये खोले हैं, ये अपना एक आसान रूट उनके लिए एक आसान मूव मुझे ऐसा लगता है।
ठीक है, हमारे साथ कुलदीप जी भी हैं। कुलदीप सर, कितना आपको लगता है कि ये जो बार बार बात आ रही है कि कोई अच्छा मूवमेंट है उनका, कोई चाल है, तो ये चाल है या फिर कहीं बीजेपी के लिए कोई कमाल होगा?
असल में ये कांग्रेस कुछ ओवर डिफेंसिव हो गई।
हम्म।
ओवर डिफेंसिव यूं हो गई कि जो मैसेज गया ना, कल सवेरे रात से इंतजार कर रहे थे लोग, आज सुबह हुई जैसे ही, तो तुरंत सीधे ये मैसेज गया कि अब तक यूपी में सत्रह सीटों पर कांग्रेस लड़ रही थी, अब मैसेज ये चला गया सिर्फ एक सीट पर लड़ रही है, वो है रायबरेली की।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो इसलिए वायनाड छोड़ नहीं छोड़ने के लिए राहुल गांधी पहले से वादा कर चुके हैं, तो फिर रायबरेली में उनको क्यों जिताएंगे?
हम्म।
सबसे पहले बात तो ये सब बड़ा सवाल ये, रायबरेली में पिछले पाँच साल से सोनिया गांधी वहां नहीं गई हैं, इसकी एंटी इनकम्बेंसी खुद कांग्रेस के हाथ में है, राहुल गांधी को इसको देखना पड़ेगा।
हम्म। नहीं।
पूरी ताकत, इसीलिए पूरा लाव लश्कर आज रायबरेली में उतरा है, फुर्सतगंज एयरपोर्ट में पूरा दिखा लाव लश्कर। आप समझिए कि के एल शर्मा ने आज नामांकन किया है, वहां पर पाँच से दस मिनट रही हैं प्रियंका गांधी, छोड़ करके सीधे रायबरेली मूव कर गई। अब आप यहाँ ये समझिए कि जो पूरा फोर्स है, अगर राहुल अमेठी से लड़ते हार जाते अलग बात थी, जीत जाते कोई बात नहीं, लेकिन अब बीजेपी को कितना आत्मबल मिल गया है इस बात से, क्योंकि समेट दिया उन्होंने पूरे चुनाव को रायबरेली में कांग्रेस के। और दूसरी चीज अब आप ये देखिए, प्रियंका पीछे हट गई, उनकी ये माना जा रहा था कि वो रायबरेली से लड़ेंगी। अमेठी में जिस व्यक्ति को लड़ाया उन्होंने, वो सब जानते हैं कि वो पीए थे, पीए के बाद फिर अब उन्हें उतारा गया है, कोई उनका अपना, उनके साथ कोई कनेक्ट नहीं है जनता का। काम भले देखते थे वो, फ़ोन उठाते थे जनता के, लेकिन कनेक्ट नहीं है जो गांधी परिवार से। वो कितना भी दावा करें कि हम गांधी परिवार से हैं, लेकिन वहाँ पर अमेठी की जो है ना, वो अमेठी वॉकओवर दे दिया। और अमेठी में अगर Smriti Irani को हराते या हारते तो एक सिंपैथी भी गेन होती, जो पाँच साल की एंटी इनकम्बेंसी उसका भी राहुल को फायदा मिलता। इसके अलावा पूरे यूपी में जो एक बड़ा मैसेज देने की जो कोशिश थी, वो वहाँ पर मुझे लगता है कि कांग्रेस चूक गई। और एक सीट पर जो सिमट करके जो आ गया ना कि भागो मत, जब वो सारे नारे जो पहले राहुल पूरी यात्रा का जो पूरा किया धरा था, डरो मत और लड़ो, और वो तो सारी लड़ाई जो आकर के सीधे रायबरेली में फोकस हो गई।
डरो मत,
तो अब मुझे लगता है कि बीजेपी के लिए यूपी में जो 80 वाला जो उनका टारगेट है ना, उसमें 80 भले नाम है, लेकिन चीज़ें आसान हो गई हैं बीजेपी के लिए, और कांग्रेस ओवर डिफेंसिव के चक्कर में एक सीट पर आकर के सीमित हो गई है।
ठीक है। एक लास्ट कमेंट योगेश सर से चाहूंगा क्योंकि अब समय भी थोड़ा कम है। एक तरफ ये चल रहा था कि रॉबर्ट वाड्रा भी कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे थे कि उन्हें टिकट मिल जाए और लास्ट मोमेंट में जब आपको शर्मा जी को टिकट देना था तो वो पहले भी आप फाइनल कर सकते थे और अंत में लाके, क्योंकि रॉबर्ट वाड्रा की कहीं ना कहीं ये कोशिश थी और वो बार बार कह रहे थे कि जनता चाह रही कि मैं चुनाव लड़ूं। अब कौन सी जनता चाह रही थी वो उन्हें उन्हें भी नहीं शायद पता रहा होगा, लेकिन अंत में जब आपको शर्मा जी को देना था तो पहले ही बता सकते थे ये चीज।
नहीं, देखिए किसको देना था किसको नहीं देना था, जाहिर तौर पर कांग्रेस सोच रही थी कि वायनाड का जब चुनाव लड़ा जा रहा था तब घोषणा नहीं की गई कि कौन लड़ेगा वहाँ से।
जी।
जाहिर तौर पर जैसे बीजेपी ने बृजभूषण के केस में किया कि अंतिम समय तक घोषणा नहीं की उस नाम की, क्योंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश का चुनाव निकल जाने दिया गया, उसके बाद नाम की घोषणा की गई और उनके बेटे को ही टिकट दे दिया गया, किसी बाहर वाले को टिकट नहीं दिया, बेशक उन्हें नहीं दिया। इसी तरह कांग्रेस ने ये चीज़ पकड़ कर रखी कि जब तक वायनाड का चुनाव नहीं निकल जाता है तब तक और अमेठी रायबरेली में किसे चुनाव लड़ाएगी इसकी घोषणा नहीं करेगी। हालांकि जो रॉबर्ट वाड्रा का बीच में आप बयानबाजी आती रही कि मुझे चाहते हैं लोग, वो हो सकता है कि वो ध्यान भटकाने के लिए भी एक तरह की टैक्टिक्स हो। पॉलिटिक्स में बहुत सी चीज़ें की जाती है, मोदी जी भाषण जब देते हैं उसका मतलब वही नहीं होता है, तो बहुत सी चीज़ें निकलती है या कांग्रेस भी जो करती है तो वो हो सकता है क्योंकि रॉबर्ट वाड्रा को पार्टी का कोई काम एक तरह से अगर हम देखें उनकी कोई ऐसी छवि नहीं है कि एक मास लीडर है या वहाँ पर उन्होंने कोई समय दिया हो या उनकी कोई लीगेसी इस तरह की रही, वो सिर्फ नाम जुड़ा हुआ है। तो हो सकता है वो एक अलग तरह का मूव जो है वो हो सकता है कांग्रेस का हो कि ठीक है इस तरफ ध्यान जाता रहे, हम अपना पत्ते जो है उस तरीके से चलेंगे। और जिस तरह से कुलदीप ने भी अभी कहा कि वो एक सीट पर आकर सारी चीज़ें रुक गई हैं रायबरेली के अंदर, अब फोकस होगा। इसमें दूसरा एंगल ये है कि बीजेपी दूसरी चीज़ें भी कर सकती है। वो एक दूसरा एंगल हो सकता है कि हाँ, अब Congress किस तरह से वहाँ पे अपना चुनाव प्रचार करती है, क्या प्रियंका गांधी वहीं पे डटी रहती हैं या उस सीट पे बीजेपी किस तरह का प्रचार करती है। बीजेपी क्योंकि हालांकि अब ये भी कह सकती है कि भी अगर दोनों जगह से जीत गए तो वायनाड को करेंगे, और वायनाड को क्यों रखेंगे वो हमें पता है कि वहाँ पे क्या सांप्रदायिक एंगल या भावनात्मक एंगल बीजेपी ले सकती है कि वायनाड को क्यों नहीं छोड़ेंगे राहुल गांधी। तो इस तरह का कैंपेन, इस तरह की चीज़ें जो है अभी वो आने को सुनने में मिल सकती है रायबरेली के कैंपेन के दौरान। लेकिन ये है कि पलड़ा किस तरफ जाएगा, किस तरफ झुकेगा, Congress कितना कन्विंस कर पाती है रायबरेली में लोगों को कि अगर उनकी सीट को छोड़ दिया गया तो फिर क्या बाद में कौन संभालेगा। जो आप जयराम रमेश की बात कर कर रहे थे, वो हो सकता है कि अगर राहुल गांधी रायबरेली से जीत भी जाते हैं तो बाद में जब उपचुनाव होते हैं तो वहाँ से प्रियंका गांधी जो है वो मैदान में उतर सकती है कि देखिए भाई ने छोड़ा लेकिन बहन आपके साथ खड़ी है और गांधी परिवार रायबरेली के साथ खड़ा है, तो ये चीज़ भी हो सकती है।
ठीक है केशव जी, लास्ट में आपसे सर एक लास्ट कमेंट की, क्या ये बेहतर हो सकता है जितना इन्होंने अभी करने की कोशिश की है, ये उत्तर प्रदेश के लिए बेहतर होगा Congress का फैसला? बस
उत्तर प्रदेश के लिए तो पता नहीं, लेकिन Congress सब जानते हैं, हम भी यह बात समझते हैं, Congress लोकसभा में जीत और हार की लड़ाई नहीं लड़ रही है। Congress अपनी साख बचाने की लड़ाई लड़ रही है और उसमें मुझे लगता है कि Congress का यह कैलकुलेटेड मूव है, वेल कैलकुलेटेड मूव है। और जो आप समय की बात कह रहे थे ना, तो पॉलिटिक्स हो या क्रिकेट, टाइमिंग का बड़ा महत्व है। देखते हैं यूपी की जनता इसको किस तरह से एक्सेप्ट करती है या इसे रिजेक्ट करती है।
ठीक है, आ, सही बात है कि पॉलिटिक्स हो या फिर क्रिकेट हो, सबका समय ही जो है वो तय करता है कि जीत किसकी तरफ मुड़ने वाली है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल जो यही चल रहा था कि Congress के कार्यकर्ताओं के लिए यह फैसला कितना बेहतर साबित होगा उत्तर प्रदेश के लिए जो 80 सीटें हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि जहां बीजेपी कहती है कि 80 सीटें वो लाने वाली है, 80 में से 80, दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी है जो आईएनडीआईए अलायंस का सदस्य घटक दल है, वो कहता है 80 हराओ बीजेपी भगाओ। लेकिन क्या रायबरेली और अमेठी में जो फैसला है वो बेहतर होगा? ये आप पर भी हम छोड़ के जाते हैं। कमेंट बॉक्स के जरिए आप जरूर बताइएगा कि फैसला कितना बेहतर है और अमेठी और रायबरेली को लेकर आपकी क्या गणित है, उससे भी हमें बताइएगा। फिलहाल वनइंडिया हिंदी के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए वीडियो को जरूर। मैं था आपके साथ दिव्यांशु, नमस्कार।